नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका EduPedo इन्फो चैनल पर। और आज मैं आपके लिए क्या आ गया हूँ C B S E class tenth के मैथ का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है polynomial यानी बहुपद। दोस्तों हम NCERT के तो हम ऑलरेडी सब कुछ इसमें सॉल्व कर चुके हैं सेकंड क्वेश्चन में, तो आज हम जो है सपोर्ट मटेरियल से करने वाले हैं। और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ साफ साफ, आप माने चाहे ना माने, ठीक है, ये ज़रूर आएगा। यानी इसमें जो प्रश्न है ना, ऐसे ही प्रश्न आएंगे बिल्कुल, बस संख्या बदली होगी, मैं आपको पहले बता रहा हूँ। ये आठ प्रश्न जो आपको दिए गए इस चैप्टर में से, ये आठ टाइप एक तरह से ये समझ लीजिए, और इन आठ टाइप में से ही इन आठ तरह से आठ प्रकार से ही प्रश्न आ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला प्रश्न ले लेते हैं कि हाँ, एक बात और, इसका लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और ये जो सॉल्यूशन मैं कर रहा हूँ ये भी मैं थोड़ी देर में डाल दूंगा, ये भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है ना। और वीडियो जब तक अपलोड होगी तो ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल गया होगा, ये तो मैं पढ़ा रहा हूँ तो आपको बता रहा हूँ, लेकिन मैं ये नीचे वाली डिस्क्रिप्शन, ये जो सॉल्यूशन वाली कॉपी है वो मैं डाल दूंगा, तभी अपलोड करूँगा वीडियो, ओके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, और फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया कि अल्फा, थोड़ा ऊपर कर लेते हैं ताकि आपको साफ दिखाई दे, यदि अल्फा और बीटा द्विघात बहुपद पी एक्स के शून्यक हों तो पी एक्स का गुणनखंड कीजिए। अच्छा, अब ये कह रहा है कि भाई कोई हमारे पास जो है कि पी एक्स है, कोई बहुपद है, अब ये तो हमें पता नहीं कौन सा बहुपद है, तो हम इसको स्टैंडर्ड लिख लेते हैं। स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है, यानी कि सामान्य जो समीकरण है ना उसकी, द्विघात समीकरण की, तो ये है, ठीक है। <clears throat> अब ये कह रहा है कि अल्फा और बीटा इसके शून्यक है, तो अब एक बात मैं आपको बता दूं कि अल्फा और बीटा देख के डरिएगा मत कभी, ठीक है। जैसे हम एक्स वाई लेते हैं ना, जैसे हमने लिख दिया, मान लो इसे एक्स लिख लिया, इसे वाई लिख दिया, ठीक वैसे अल्फा और बीटा लेते हैं। इसका कुछ भी लेना देना नहीं है किसी और चीज़ से, बस ये सिंबल की तरह यहाँ पर यूज हो रहा है, ठीक है। तो चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि ये शून्य पूछ रहा है, तो देखिए शून्य का फॉर्मूला है, अल्फा का जो जो पहला इसका जो सॉल्यूशन निकलेगा, दो हल निकलते हैं द्विघात समीकरण के, पावर दो है ना इसीलिए, तो दो हल निकलेंगे, तो एक को हम अल्फा कह देते हैं, दूसरे को बीटा कह देते हैं, ठीक है। तो अल्फा का जो फॉर्मूला होगा, यानी पहले सॉल्यूशन का जो फॉर्मूला होगा, जो पहला सॉल्यूशन हम निकालते हैं, माइनस बी अपॉन में रूट डी, ठीक है, रूट डी प्लस में रूट डी अपॉन में टू ए। और बीटा का जो सॉल्यूशन होगा वो होगा माइनस का बी और माइनस का रूट में डी, और याद रखिए यहाँ पे हम लिखेंगे टू ए, ओके। और एक बात और याद रखनी है कि जो ये जो डी है ना, ये हमने ऐसे लिखा है, इसको आप रूट में बी स्क्वायर माइनस में फोर ए सी लिख सकते हैं, या तो ये लिखिए या फिर ये लिखिए, बात एक ही है, ठीक है। क्योंकि डी इक्वल जो होता है ना वो होता है बी की स्क्वायर माइनस में फोर ए सी, ये फॉर्मूला है डी निकालने का, डी हम विभक्तर कहते हैं डी को, ठीक है। तो ये था पहला प्रश्न, ठीक है। आइए अब सेकंड क्वेश्चन करते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछेगा, आइए वो पढ़ लेते हैं एक बार।
सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि यदि x square minus x minus one के शून्य अल्फा और बीटा हो। देखिए बार बार अल्फा बीटा कहेगा, मैं फिर कह रहा हूँ आपसे डरना नहीं है बिल्कुल भी, अल्फा बीटा कुछ नहीं है, एक्स वाई समझिए इसे। तो one upon alpha plus one upon beta का मान ज्ञात कीजिए। क्या बात है, बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। तो एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स और माइनस में वन, ठीक है, ये है बहुपद, इक्वल टू जीरो लिख लें, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं, जीरो लिख लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि भाई आप निकालिए one upon alpha plus one upon beta, इसका मान निकालिए, ठीक है। तो अब देखिए आपको एक बात मैं बता दूं, जब कभी ऐसे निकालने को बोले तो आप ऐसे मत निकालिएगा, आप जो है दो चीज़ें दो इसको पहले सॉल्व करेंगे। सॉल्व क्या करेंगे देखिए, सुनिए ध्यान से, या तो इसको सॉल्व करके अल्फा बीटा निकालिए। अल्फा बीटा मतलब कि दो दो हल निकल जाएंगे, ठीक है ना, एक हल निकलेगा तो उसे अल्फा बोल देंगे, दूसरा बीटा बोल देंगे, दोनों को रख के फिर जोड़ देंगे। लेकिन हम यहाँ ये नहीं करने वाले हैं, हम यहाँ पे दो चीज़ें निकालेंगे। एक तो हम निकालेंगे शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल, ठीक है। शून्यकों का योगफल आप निकालेंगे कभी भी अगर ऐसे प्रश्न दिए हो तो, और वो क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा होता है, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला है माइनस बी अपॉन में ए। अब यहाँ देखिए ए क्या है, कंपेयर कीजिए, यहाँ पे कुछ नहीं लिखा एक्स स्क्वायर के साथ तो वन, यहाँ देखिए यहाँ पे बी क्या है, बी के साथ कुछ लिखा सामने नहीं लिखा है तो वन लिखेंगे, लेकिन माइनस लिखा है तो माइनस। और फिर सी देखिए, सी क्या है, माइनस वन, ओके। तो अब यहाँ वैल्यू रख दीजिए, माइनस लिखिए बाहर और बी, बी हमारे पास माइनस का वन और अपॉन में क्या लिखेंगे ए, ए हमारे पास, तो ए को हम क्या लिखेंगे वन। तो माइनस वन से माइनस वन को मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा हमारे पास, सिंपल वन आ जाएगा। तो वन अपॉन में वन यानी वन हो गया, ठीक है ना, एक बटे एक का मतलब एक हो गया। इसके बाद अब शून्यकों का गुणनफल निकालिए, क्या निकालेंगे, शून्यकों का गुणनफल, ओके। अब शून्यकों का गुणनफल क्या होगा, तो भाई उसे हम लिखते हैं अल्फा इंटू में बीटा। तो अल्फा बीटा क्या है हमारे पास, अल्फा बीटा हमारे पास जो है वो होता है फॉर्मूला सी अपॉन में ए। अब देखिए सी क्या हमारे पास, सी सी माइनस वन है है ना, लिखा मैंने यहाँ पे, तो माइनस वन अपॉन में ए क्या है वन, तो ये आ गया माइनस का वन। अब हमें तो इसकी वैल्यू निकालनी है ना, तो आइए अब इसको लिखते हैं ऐसे, वन अपॉन अल्फा प्लस में वन अपॉन में बीटा। आप सोच रहे होंगे कि निकालना कुछ और है, सर कुछ और कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं ये। तो मैं आपको साफ साफ मैंने पहले ही बता दिया कि आप कभी ऐसे नहीं निकालेंगे इसे। शून्यकों का योगफल निकालिए, शून्यकों का गुणनफल निकालिए और फिर उसको इसमें रख दीजिए। अब आप ये सोचेंगे ये दो तो इसमें दिया ही नहीं है, तो बनाना पड़ेगा। इससे इसमें गुणा कीजिए, इससे इसमें गुणा कीजिए, तो ये हो जाएगा बीटा प्लस में अल्फा और बटे में दोनों का गुणा ही एल सी एम हो गया, यानी दोनों का गुणा नीचे और इससे इसमें, इससे इसमें गुणा कर दिया हमने, ठीक है। अब इसको थोड़ा ढंग से लिख लीजिए, यानी दोनों प्लस हैं तो ऐसे अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा, ये लीजिए आपका आंसर आ गया।
कैसे? <laughs> देखिए जरा, अल्फा प्लस बीटा क्या है, वन, तो वन रख दीजिए, और ये क्या है, माइनस वन रख दीजिए, तो आपका आंसर आ गया माइनस का वन। याद रखिएगा बहुत बड़े बड़े प्रश्न इस इस, इस फॉर्मूले से और इस तरीके से हल होंगे, बड़े से बड़े, पहले बता रहा हूँ आपको, ठीक है। अब थर्ड क्वेश्चन लेते हैं, और थर्ड क्वेश्चन में क्या पूछा गया वो भी देख लेते हैं, ठीक है। उल्टा पेन पकड़, तो थर्ड में देखते हैं क्या पूछा गया कि बहुपद, थोड़ा बड़ा करके ऊपर दिखाता हूँ आपको। हम्म बहुपद x square minus k plus में सिक्स एक्स प्लस टू और ब्रैकेट में है टू के माइनस वन के शून्य अल्फा बीटा है, ठीक है। ऐसे बोल दिया कि इसके दो शून्य होंगे, एक को अल्फा एक को बीटा कह दिया। और देखिए रिलेशन दिए कि अल्फा प्लस बीटा इक्वल है one upon two alpha into beta, तो के का मान ज्ञात कीजिए। चलिए पहले बहुपद लिख लेते हैं। मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि डरना नहीं है, करना है, और आएगा तभी जब आप पेन चलाएंगे। सिर्फ ख्यालों में अगर चलाएंगे पेन तो कुछ नहीं होने वाला है। ओके, हाँ यहाँ गलती हो गई, माइनस, यहाँ माइनस, क्या यहाँ पे माइनस है, चलिए ज़्यादा मोटा कर दिया मैंने। तो अब इक्वल टू यहाँ जीरो लिख लेते हैं। और यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली है कि एक रिलेशन दी हुई है हमें, और रिलेशन क्या दी हुई है कि अल्फ़ा प्लस बीटा इक्वल है वन अपॉन में two multiple alpha into beta के, ठीक है। मैंने जैसे कि आपको बताया कि आप अल्फ़ा और ये अल्फ़ा प्लस बीटा और alpha plus alpha into beta निकालिए। तो पहले आप शून्यकों का योगफल निकालिए। क्या निकालिए, मैं बार बार नहीं लिखूंगा, मैं एक दो बार लिख दे रहा हूँ। शून्यकों का योगफल, ओके, शून्यकों का योगफल क्या है, अल्फ़ा प्लस में बीटा, तो क्या होगा, माइनस बी अपॉन में ए। अब आप देखिए माइनस बी क्या है, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक बी है जो एक्स के साथ होता है, माइनस बी और यहाँ भी माइनस है, तो आप क्या करिए करिएगा इसमें ऐसे रखेंगे, ठीक है। बी हमारे पास क्या है, के प्लस में सिक्स, ओके, इसको करो बंद, बटे में ए, ए हमारे पास क्या है, कुछ नहीं है तो वन लिख दीजिए। अब क्या आ जाएगा, माइनस माइनस में गुणा किया तो प्लस आएगा, क्या आएगा, प्लस। ओके, समझ में आ गई बात, प्लस आ गया। अब हमें क्या करना है कि एक तो हमारे पास निकल गया अल्फा प्लस बीटा, अब हम निकालेंगे शून्यकों का गुणनफल। क्या निकालेंगे, शून्यकों का गुणनफल। ओके, अब मैं आगे के क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट नहीं लिखूंगा, डायरेक्ट लिखूंगा अल्फा इंटू बीटा इक्वल हो जाएगा क्या आपके पास, सी अपॉन ए होता है। अब सी देखिए क्या यहाँ पे सी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका सी है और ये क्या था आपका बी। तो सी हमारे पास है माइनस का टू, टू के माइनस वन और अपॉन में ए यानी कि वन। इसका मतलब ये कि सी हमारा यही हो गया टू और टू के माइनस वन, यही हमारा सी है, ठीक है। अब फिर वही चीज़ जो आपसे पूछा गया, अब पूछा क्या गया है उसको अगले पेज पे करेंगे, ठीक है। नहीं तो प्रिंटर में ना जब मैं आपको प्रिंट कराऊंगा, ये डालूंगा पी डी एफ करके, तो फिर ये कट जाएगा।
<clears throat> तो रिलेशन दी हुई है, रिलेशन क्या दी है कि alpha plus beta equal one upon two alpha beta. Okay, अब आपके पास तो भाई संख्या मिली गई है, तो ये क्या है, के प्लस सिक्स है। ओके, और वन अपॉन टू लिखिए, मल्टीपल, मल्टीपल में क्या लिखेंगे, माइनस का टू और टू के माइनस वन, यही है ना, यही है। अब क्या करना है, इस टू से टू कैंसिल कर दीजिए, माइनस का वन बाहर, इसको लिखिए k plus six equal minus अंदर गुणा कीजिए माइनस टू के और प्लस का वन। ओके, यानी माइनस से इसमें गुणा किया तो माइनस का हो गया, माइनस से इसमें किया तो प्लस का हो गया। अब इसको इधर लाइए, के प्लस में टू के इक्वल वन और माइनस में सिक्स, तो कितना हो जाएगा माइनस का फाइव, और ये कितना हो गया थ्री के। तो के की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, माइनस का फाइव अपॉन में थ्री। ओके, हो गया ये सवाल। अब ऐसे आइए फोर्थ क्वेश्चन लेते हैं, फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, फटाफट सॉल्व करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा काम करना है, बोर्ड एग्जाम की पूरी फुल तैयारी करनी है। फोर्थ क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया है, ऊपर करते हैं जरा आपके पास, कि एक द्विघात बहुपद बनाइए जिसका एक शून्यक थ्री प्लस में रूट टू हो, ओके, और शून्यकों का योग छः हो। अच्छा अच्छा सिक्स है, सिक्स दे रखा है सम ऑफ the zeros, यानी कि शून्यकों का योगफल क्या दिया है छः, और एक शून्य को थ्री प्लस में वो करा है। अच्छा अच्छा, तो देखिए सबसे पहले तो आप यही लिखिए शून्यकों का योगफल, मैंने बोला था अब मैं स्टेटमेंट नहीं लिखूंगा, डायरेक्ट लिखूंगा। शून्यकों का योगफल यानी कि अल्फा प्लस बीटा इक्वल क्या दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ है, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा इक्वल हमें क्या दिया हुआ है, सिक्स, और ये भी कह रहा है कि एक एक हल उसमें से वो है थ्री प्लस में रूट टू। आपकी मर्जी है, इसे चाहे अल्फा लिखिए चाहे बीटा लिखिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि उसने बोला एक हल कोई। तो अब हम इसको ना इसमें रख देंगे, यानी इसे इसे जो है कि एक इक्वेशन मान लीजिए फर्स्ट, क्योंकि पहले वही दिया हुआ है, और सेकंड इसे। अब इस अल्फा की वैल्यू यहाँ पे रखिए, जब आप यहाँ रखेंगे तो ये हो जाएगा थ्री प्लस में रूट में टू और प्लस में बीटा इक्वल सिक्स, ठीक है। अब इसको इधर भेज दीजिए, तो सिर्फ बीटा की वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो क्या निकल जाएगी, सिक्स माइनस में और ये भी माइनस में, तो हमारे पास बीटा की वैल्यू आ गई थ्री माइनस में रूट का टू, ओके, थ्री माइनस में रूट टू। अब आपको मैं बता दूं कि द्विघात समीकरण जब हम बनाते हैं कभी भी, द्विघात समीकरण बनाने का सूत्र, यानी कि जो बनाने का फॉर्मूला है, द्विघात समीकरण बनाने का सूत्र, वो क्या है, वो होता है हमारे पास, देखिए हम लिखेंगे बाहर क्या, के, क्या आपकी मर्जी है, लिख भी सकते हैं नहीं भी लिखे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पहले में होगा एक्स स्क्वायर और माइनस, दूसरे में होगा शून्यकों का योगफल, ठीक है, और बाहर करेंगे एक्स से गुणा, और प्लस शून्यकों का गुणनफल, ये होता है, और इक्वल टू जीरो, ये फॉर्मूला है, ठीक है। अब रख दीजिए, अब आपके पास तो वैल्यू है, ये देखिए के गुणा में उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो इसको हटाइए अब और डायरेक्ट लिखिए एक्स की square minus alpha plus beta मेरे पास है, क्या है मेरे पास, नहीं है, अल्फा की वैल्यू तो है ना, अल्फा की वैल्यू क्या है मेरे पास, थ्री प्लस में रूट में टू, और प्लस बीटा की वैल्यू देखिए क्या है, थ्री माइनस में रूट में टू, ओके, और बाहर क्या है एक्स प्लस में अल्फा इंटू में बीटा, नहीं लिखेंगे इसमें डायरेक्ट वैल्यू लिखेंगे, तो एक बार प्लस में लिखिए थ्री प्लस में रूट में टू और एक बार माइनस में थ्री माइनस में रूट में टू और इक्वल जीरो, ओके। और एक बात का ध्यान रखना है दोस्तों, क्या कि ये देखिए फॉर्मूला बन गया ए प्लस में बी एक बार और ए माइनस में बी, तो हम इसको क्या लिखते हैं, ए की स्क्वायर माइनस बी की स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो ऐसे अब इसको चलिए देखिए, तो प्लस का रूट टू है माइनस का रूट टू है, कट गया ना, तो आपके पास जो वैल्यू आई है एक्स की स्क्वायर माइनस थ्री और थ्री कितना हो गया सिक्स एक्स, और यहाँ लिख दीजिए प्लस ए प्लस ए की स्क्वायर माइनस बी की स्क्वायर, तो ए की स्क्वायर क्या हो जाएगा भाई, थ्री की स्क्वायर माइनस में और रूट टू की square equal zero, x square minus में सिक्स एक्स प्लस में नाइन माइनस में two equal zero, x square minus में five six x sorry six x और प्लस का सेवन इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो। बस हो गया हमारा आंसर। यही हमारी जो है कि समीकरण है, ठीक है ना। इसको ये नहीं लिखना, ये हमने गलत लिखा है, इसको नहीं लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये ये गलत काटी है, सॉरी, ये क्योंकि इक्वेशन सॉल्व करने की आदत पड़ गई है ना इसीलिए। तो x square six x plus seven equal zero, ये है आपकी समीकरण, ठीक है। तो पता चल गया आपको कैसे बनाना है। ये फॉर्मूला होता है, एक बार सम शून्यकों का योगफल रखिए, एक बार गुणनफल रखिए, बस। डायरेक्ट अगर हमें मिलता है ना तो डायरेक्ट रख देते, अगर हमें समीकरण दी होती तो, तो समीकरण तो दी नहीं थी, कंडीशन दी थी, तो इसलिए हमें ऐसा करना पड़ा। समीकरण दी होती तो हम क्या निकालते, direct minus b upon a, ठीक है। हम्म अगला क्वेश्चन लेते हैं, और ये क्वेश्चन नंबर फोर था, अब क्वेश्चन नंबर फाइव लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की हेडिंग डाल लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे, कि ए और बी के मान ज्ञात कीजिए यदि एक्स स्क्वायर प्लस वन बहुपद एक्स की क्यूब प्लस एक्स एक्स की four plus x cube plus eight x square plus a x plus b का गुणनखंड हो। अच्छा अच्छा अच्छा, देखिए कभी भी जब आपको ऐसे बोले कि गुणनखंड हो तो इसका मतलब समझ जाइए कि कैसे आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं बहुपद। तो बहुपद जो हमारे पास दिया हुआ है फोर एक्स प्लस में एक्स की पावर थ्री और प्लस में एट एक्स की पावर स्क्वायर प्लस में ए एक्स और प्लस में बी, ठीक है। इस बहुपद का यानी जो बहुपद है हमारे पास पी पी एक्स, ठीक है, इसकी जो वैल्यू है यानी कि इस बहुपद का सॉल्यूशन है क्या, एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो इसको लिखोगे आप जीरो के इक्वल, ठीक है, किसके इक्वल लिखोगे, जीरो के इक्वल। और यहाँ से आप क्या बनाओगे, यहाँ से बनाओगे वैल्यू की एक्स इक्वल हो जाएगा माइनस का वन और ये स्क्वायर में, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, रूट में माइनस वन। अब आपको दोस्तों एक बात पता शायद होगी भी नहीं भी होगी कि रूट की जो वैल्यू होती है ना वो प्लस माइनस दोनों में ली जाती है, तो हमारे पास x plus minus one दोनों होगा, ठीक है, तो हम अपने अकॉर्डिंग इसमें से यूज कर लेंगे, ठीक है ना। तो अब हमें दोनों की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि x की वैल्यू यहाँ पर दो दो होंगी, कि एक तो x equal one और एक x equal minus one, ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें हम इस्तेमाल करेंगे, ओके। तो चलिए अब इसका इस्तेमाल करते हैं और ये जो बहुपद है हमें दिया हुआ है उसमें हम इसकी वैल्यू पुट करेंगे। तो यहाँ से रखें, हम यहीं से रख देते हैं, चलिए। तो यहाँ पर लिखे आप p और यहाँ जीरो लिख दीजिएगा, सिंपल सी बात है, यहाँ से करिए चलिए, ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो, उधर जगह की कंजक्शन कंजेशन हो रही है, ठीक है ना, तो फ्री स्पेस में करते हैं, जीरो लिखिए। अब x की वैल्यू वन रखिए, ठीक है, जब x दिखाई नहीं दे रहा, यहाँ से दिखाई देगा, जब x बराबर वन तो क्या होगा भाई, तो यहाँ रखिए वन और वन की पावर फोर कीजिए, प्लस में यहाँ पे रखिए, सॉरी फिर वन रखिए और वन की पावर थ्री कीजिए, प्लस में एट रखिए और वन की पावर टू कीजिए, प्लस में ए और मल्टीपल वन और प्लस में बी इक्वल जीरो। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, यह आएगा वन प्लस में वन प्लस में एट प्लस में ए और प्लस में बी इक्वल टू जीरो। देखिए एक और एक दो और आठ दस, तो ए प्लस बी इक्वल आ गया माइनस का टेन। क्यों? क्योंकि इधर इधर जुड़ेगा तो दस होगा, है ना, उधर गया तो माइनस का हो गया, ओके। तो इसे हम एक समीकरण मान लेते हैं। अब हम करेंगे जब x बराबर माइनस वन हो, तो भाई x बराबर माइनस वन होगा तो क्या होगा, माइनस वन लिखिए, उसकी पावर फोर कीजिए, प्लस में माइनस वन लिखिए, उसकी पावर थ्री कीजिए, प्लस में एट लिखिए, उसकी पावर माइनस वन कीजिए, और प्लस में ए लिखिए और इसके गुणे में माइनस वन कीजिए, और प्लस में बी लिखिए और इक्वल टू जीरो लिखिए, ओके। ज़्यादा इधर चला गया, दिखा नहीं, देखिए। अब क्या करेंगे हम, अब हम ये तो भाई प्लस का वन आएगा, ये रूट में ये क्या है तीन बार है तो माइनस का वन आएगा, फिर ये स्क्वायर में है तो ये भी प्लस का आएगा, तो प्लस का एट लिखिए और गुणे में वन लिखिए, और प्लस माइनस माइनस का ए और प्लस का b equal to zero. Okay, अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, यहाँ पर देखिए ये प्लस का वन है माइनस का वन है, कट गया, तो माइनस का ए और प्लस का बी इक्वल आ जाएगा क्या, माइनस का एट। ये बन गई दूसरी समीकरण, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक समीकरण ये थी दूसरी ये है, तो हम लिखेंगे समीकरण एक और दो को हल करने पर, तो भाई चलिए हल कर देते हैं। ए प्लस में बी इक्वल है माइनस का टेन और ए प्लस में बी और यहाँ पे माइनस माइनस ए प्लस में बी इक्वल है माइनस का एट। तो भाई चलिए ये हो गया, जोड़ देते हैं, क्या करते हैं जोड़ देते हैं, चलिए साइन चेंज की जरूरत नहीं, तो ये तो कट गया, ये हो गया टू बी इक्वल है माइनस का एटीन, तो भाई बी इक्वल क्या हो जाएगा माइनस का नाइन, ठीक है ना। तो हमारे पास बी की वैल्यू आ गई है, ऊपर करता हूँ थोड़ा भूल जाता हूँ मैं नीचे करते करते, यानी कि हमने इस इक्वेशन को लिख लिया था और इस इक्वेशन को भी लिख लिया और फिर दोनों को ऐड कर दिया, क्यों साइन ना रिवर्स है, तो साइन रिवर्स है, उल्टे हो तो आप जोड़ सकते हो, एक जैसे हो तो घटाना पड़ता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसकी वैल्यू किसी एक में रख दीजिए, तो माइनस ए और प्लस में बी इक्वल माइनस एट होता है, इसमें वैल्यू रखिए, तो माइनस का ए और प्लस का ऐसे माइनस नाइन रख देना डायरेक्ट, इक्वल माइनस का एट, इसको उधर भेजिए तो माइनस का ए इक्वल हो गया माइनस का एट और प्लस का नाइन, ठीक है। तो माइनस ए इक्वल आ जाएगा आपका क्या, आ, घटा दीजिए, ऐसे लिख दीजिए ताकि घटाने में आसान रहे, one, a equal minus one, ठीक है। ए की वैल्यू क्या आ गई माइनस वन आ गई और बी की वैल्यू माइनस नाइन, ठीक है। कभी चेक करना हो ना कि आंसर सही है गलत है तो आप इसमें डाल के चेक कर सकते हो कि ये आपका आ जाना चाहिए। जैसे माइनस वन और माइनस एट रखेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, हम्म यहाँ पे कुछ गड़बड़ लग रही है साइन में, साइन में गड़बड़ है ना, देखिए पता चल गया तुरंत गड़बड़ हुई। तो कैसे, अगर यहाँ रखेंगे माइनस का नौ तो भाई माइनस का नौ, ये माइनस का नौ तो ये माइनस का नौ रहेगा और यहाँ माइनस पहले से है और अगर मैं माइनस रखूँगा तो प्लस हो जाएगा, तो माइनस का एट आएगा। है सही लग रहा है, सही है सही है सही है। यानी ए रखेंगे माइनस का पहले से और एक माइनस ये, तो प्लस का वन हो जाएगा और माइनस का नाइन घटा के माइनस, ठीक है, नो प्रॉब्लम। हाँ चलिए अब ये हो गया पांचवा प्रश्न। अब पांचवा प्रश्न हो गया, अब हम लेते हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स।
आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स लेते हैं और सिक्स में देखते हैं क्या लिखा है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में लिखा है दोस्तों, यदि सच और झूठ बहुपद p x square plus q x plus r के शून्यक हो तो एक दूसरे के व्युत्क्रम हो। अच्छा, शून्यक हैं और एक दूसरे के व्युत्क्रम हो तो पी और आर में संबंध ज्ञात कीजिए। अच्छा, तो यहाँ पे भी मुझे नहीं लगता कि प्रश्न कोई खास है, ठीक है, तो आसानी दे रखा है, सच और झूठ का इस्तेमाल कर लिया। देखिए इसने सच और झूठ बता के ना आपको फंसा रहा है। ये हमारे पास दिया हुआ है, ठीक है, कह रहा है पी को जीरो मत लेना आप, कंडीशन में ये बोल रहा है। अब ये कह रहा है कि तो हम यहाँ मान लेते हैं, माना सच जो है अल्फा है और झूठ को हमने बीटा मान लिया, ठीक है। अरे दिखाई नहीं दे रहा है क्या? हम्म सच को हमने मान लिया अल्फा और झूठ को हमने मान लिया बीटा। अब इसने कंडीशन क्या दी है, ठीक है ना, प्रश्नानुसार इसने ये दिया हुआ है, कंडीशन है कि अल्फा इक्वल है वन अपॉन बीटा, या आप क्या ले सकते हो, आपकी मर्जी है, या बीटा इक्वल है वन अपॉन अल्फा, ठीक है, आपकी मर्जी, आप कोई भी लीजिए। अब ये कह रहा है पी और आर में संबंध बताइए, तो भाई सिंपल सी बात मैं तो आपको बताता हूँ, ठीक है, ज़्यादा कुछ तो मैं आ, समझाने की कोशिश बहुत कुछ करता हूँ, बस थोड़ी छोटी सी बात में। तो छोटी सी बात हम क्या यहाँ पर करने वाले हैं, फिर वही चीज़ करने वाले हैं। इसने आर और उसके बीच में संबंध पूछा है ना, तो आपको पता है कि अल्फा प्लस बीटा इक्वल होता है माइनस बी अपॉन में सी, और एक और फॉर्मूला होता है अल्फा इंटू बीटा इक्वल होता है सी अपॉन में ए, सॉरी यहाँ ए होगा, सी अपॉन में ए, ठीक है। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप किसी भी क्वेश्चन में रख के वैल्यू निकाल सकते हो, और सबसे अच्छा तरीका क्या होता है कि आप इसमें रखें, क्यों क्यों कट जाएगा व्युत्क्रम, अगर कभी व्युत्क्रम दिया हो तो आप इस वाले में रखिएगा, ठीक है। तो इसकी हमें, यानी इस वाले इस वाली इक्वेशन की हमें ज़रूरत नहीं है और हमें इसकी ज़रूरत है, ठीक है। इसकी भी ज़रूरत पड़ती है, लेकिन अभी इस कंडीशन में इसकी ज़रूरत हमें नहीं लग रही ज़्यादा, निकलेगा यहाँ से भी रिलेशन, लेकिन हम इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। रिलेशन यहाँ से भी निकल जाएगा, पहले बता रहा हूँ मैं आपको, लेकिन आप आसान यूज करें। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि आपको पता है कि अल्फा इंटू में, अब यहाँ पे मैं निकालता हूँ, चलिए, तो भाई अल्फा इक्वल होगा क्या सी अपॉन में a, alpha into beta equal, तो सी क्या आपके पास इक्वेशन के अनुसार है सी आर, और ए क्या है, ए है पी, ठीक है। ये आपके पास एक इक्वेशन बन गई। अब प्रश्नानुसार जो दिया वो देख लेते हैं।
प्रश्न अनुसार अब अल्फा इंटू बीटा इक्वल आपके पास क्या है, आर अपॉन पी है, तो भाई रख दीजिए अल्फा इंटू में बीटा को आप क्या लिख सकते हो, गुणे में एक बटे में अल्फा। मैंने बोला ना दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हो आप, या तो ये वाला यूज कर लो ये वाला। तो भाई बीटा की वैल्यू यूज कर रहा हूँ मैं एक बटे अल्फा। अब ये अल्फा से अल्फा कट गया और आपके पास क्या है आर अपॉन में पी, ठीक है, आपके पास क्या है आर अपॉन पी. अब आप क्या कीजिए, यहाँ तो वन आ गया तो वन इक्वल आ गया क्या आर अपॉन में पी, इससे अब इसमें गुणा कर दीजिए तो पी इक्वल हो जाएगा आर. यह आ गया आपका आंसर। यह संबंध इनके अंदर, यानी दोनों इक्वल होंगे एक दूसरे के। ओके, तो आइए दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर सेवन लेते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन हेडिंग डाल लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन का नंबर, और अब जो है कि इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया है, पढ़ लेते हैं ये ध्यान से। यदि बहुपद x की cube plus two x square plus k x plus seven को x minus तीन से भाग करने पर शेषफल पच्चीस प्राप्त हो तो भागफल तथा k का मान ज्ञात कीजिए। अच्छा अच्छा, और इस प्रकार प्राप्त भागफल के शून्यकों का योग और गुणनफल भी ज्ञात कीजिए। क्या बात है, सॉरी। तो यहाँ पर पहले हम देखिए अब क्या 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 रहा है, ये x minus three से जब हम इसको डिवाइड कर रहे हैं, भाग दे रहे हैं, तो पच्चीस शेषफल बच रहा है। इसका मतलब पच्चीस फालतू है। अगर हम इससे इसको पूरा काटना चाहते हैं तो हमें पच्चीस घटाना पड़ेगा, है ना। अगर भाई अगर मान लीजिए दो शेषफल बच रहा है पाँच से भाग देने पर, तो दो घटा दीजिए तो पाँच से पूरा पूरा कटेगा, ठीक है। तो ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर भी x की cube plus two x square plus k x plus seven equal to zero है, ठीक है। अब आपको एक बात ध्यान रखनी है, इसने क्या बोला है, इसने ये कहा है कि पच्चीस शेषफल बच रहा है। शेषफल क्या बच रहा है, पच्चीस शेषफल बच रहा है, ठीक है। इसको जब हम x minus three से डिवाइड कर रहे हैं तो पच्चीस शेषफल बच रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि पहले हमें क्या करना होगा, पहले हमें इसको हटाना होगा, यानी कि इस शेषफल को घटा दीजिए तो पूरा पूरा कटेगा। तो हम क्या करेंगे, x की cube plus two x square plus k x plus में सेवन माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये क्या होगा, x minus तीन से पूरा पूरा विभाजित होगा, समझ रहे हैं ना बात को कि पच्चीस ज़्यादा था भाई, शेषफल था, तो हमने पच्चीस को घटा दिया क्योंकि हमारे पास और कोई चारा नहीं और कुछ कंडीशन दी नहीं हुई है। ओके, तो हमने इसको घटा दिया, हटाइए अब इसका मामला। तो अब जो हमारे पास नई संख्या है इसको यहाँ से लिखते हैं x की क्यूब, इसको ऐसे लिख लेते हैं, इसे हटाइए हटाइए, x की क्यूब प्लस में टू एक्स स्क्वायर प्लस में के एक्स और माइनस में एटीन। ओके, इसमें से माइनस कर दिया तो तो ये जो है x minus three से पूरा डिवाइड होगा। तो चलिए डिवाइड कर देते हैं, किससे, x minus three से, यही तो बोला है। तो यहाँ पर हम डिवाइड करेंगे, लेकिन पहले हम क्या करेंगे, हमें पता चल गया क्या कि ये इससे पूरा पूरा कटेगा। जब पूरा पूरा कटेगा तो इसका मतलब हम क्या करेंगे, x equal three ले लेंगे। x equal three क्यों लेंगे, क्योंकि जब पूरा पूरा कटता है ना कभी भी, तो आपको ध्यान रखना है एक बात का। इसको ना अभी हम थोड़ा सा इसे हटा देते हैं, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको मैं हटाता हूँ, सॉरी, ठीक है। अभी हमें क्या करना है कि x minus three equal to zero रखना है, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री। जब पूरा पूरा कटता है तो हम ऐसे लेते हैं, ठीक है। अब इसको हम इसमें रखेंगे, तो अब इसे मान लीजिए कि ये पी एक्स था, क्या था, न्यू पी एक्स। तो अब हम लिखेंगे कि पी एक्स इक्वल हमारे पास जो उपलब्ध है वो x की क्यूब प्लस में two x square plus k x और प्लस प्लस नहीं हमारे पास माइनस, ठीक है, माइनस एटीन। ये हमारे पास न्यू, ठीक है, polynomial है। अब इसको आपको यहाँ पे रखना है थ्री, क्या लिखना है, थ्री, ठीक है ना, जीरो आ जाना चाहिए। अब थ्री यहाँ पे लिखिए, चलिए थ्री लिखिए यहाँ पे और इसका क्यूब कीजिए, टू लिखिए, फिर थ्री लिखिए, यहाँ पे स्क्वायर कीजिए, फिर के लिखिए, फिर थ्री लिखिए, माइनस में एटीन, ठीक है। इसको हम जीरो लिख देते हैं क्योंकि जब हम वैल्यू रखेंगे तो जीरो आना चाहिए। तो अब क्या है, अब यहाँ पर ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, तीन तीन नौ, नौ दूनी अट्ठारह और प्लस में थ्री के माइनस में अट्ठारह, ठीक है। अब माइनस एटीन और प्लस एटीन, ये क्या हो गया, हाँ देखिए ध्यान से ज़रा, माइनस एटीन और प्लस एटीन कैंसिल, ध्यान चेक कर लीजिएगा, तीन तीन नौ, ठीक है। अब आपके पास जो है ट्वेंटी सेवन आ गया और ये प्लस का है तो इधर भेज दीजिए इसको, इक्वल में ये क्या है आपके पास थ्री के, तो के की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास माइनस का नाइन, क्यों, क्योंकि हम इसको डिवाइड कर देंगे तीन से, ठीक है। तो अब के का मान तो आपके पास आ गया, लेकिन आपसे ये भी तो पूछा गया है कि x minus तीन से यानी x minus three से जब हम डिवाइड करें इसको, किसको, इसको जो हमें polynomial दिया है, तो जितना आएगा उसके गुणनखंड गुणनखंड बनाने हैं, ठीक है।
यानी कि शून्यकों का योगफल शून्य का गुणनफल निकालना जो यहाँ पे आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको वैल्यू को रखेंगे दोबारा, के की वैल्यू जो हमारे पास है ना ये वाली वैल्यू, तो इसको हम रखेंगे दोबारा, ठीक है। कहाँ रखेंगे इसको हम, चलिए नीचे ही करेंगे, मैं तो सोच रहा था ऊपर कर दूँ लेकिन अब नीचे ही करना पड़ेगा, क्या लिख दे रहा हूँ मैं पहले समझाने के लिए, ठीक है। तो इसको बंद कर देते हैं, गलत है ये, छोड़िए काटिए, ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसी वैल्यू को x की cube plus two x square plus minus में माइनस नाइन के की वैल्यू और x plus में क्या था हमारे पास सेवन इक्वल टू ज़ीरो, लिखिए चाहे मत लिखिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो अब यहाँ पे इसको यानी कि x की cube plus two x square minus में नाइन एक्स और प्लस में सेवन, ये हमें भाग देना है इसमें किससे, x minus three से, क्योंकि हमने k की वैल्यू यहाँ पर हमने पुट कर दी। अब नया polynomial बन गया, नया बहुपद बन गया। अब इसे हम भाग दे के देखेंगे कितना आता है। चलिए तो पहले पहाड़ा पढ़ने का तरीका क्या है, तो देखिए कि x minus three ये यहाँ पर है, इसमें क्या है x, ठीक है, इसमें क्या है x की क्यूब, सबसे ज़्यादा पावर देखना है, सबसे ज़्यादा पावर क्या है x की क्यूब। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि x की क्यूब बटे में लिखेंगे x, इसे काटिए कितना आएगा एक्स स्क्वायर। तो इसका मतलब ये है आपको क्या करना है, ये हम क्यों कर रहे हैं भाई, इसका पहाड़ा तो आपको आता नहीं है हमें, तो हम इसका पहाड़ा कैसे कितनी बार ही जाएगा, क्या क्या लिखें यहाँ पे, कितनी बार पढ़ें, तो उसको हम चेक करेंगे कि इसकी x से सबसे ज़्यादा पावर जो x है इसमें, तो उसे डिवाइड कर दीजिए, जितना आएगा उसको यहाँ लिख दीजिए, ठीक है। अब इसका पहाड़ा इतनी बार पढ़ना है, यानी पहाड़ा पढ़ने का मतलब है कि इसे गुणा करके देख लीजिए कितना आ रहा है, ठीक है। तो ये आ गया x की क्यूब माइनस में थ्री एक्स स्क्वायर, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा x की क्यूब माइनस में थ्री एक्स स्क्वायर। ध्यान रखिएगा जहाँ पावर जैसी है वैसी, अगर यहाँ पे माइनस थ्री एक्स स्क्वायर ना आके थ्री एक्स आया होता तो मैं इसके नीचे लिखता, ठीक है, माइनस प्लस ये कैंसिल, ये हो गया फाइव एक्स स्क्वायर और माइनस में नाइन एक्स और प्लस में सेवन। फिर वही चीज़ करेंगे हम क्या कि इस x से इसको डिवाइड करेंगे, सबसे ज़्यादा पावर यही है, तो हमारे पास क्या बचेगा भाई, अगर हम फाइव एक्स स्क्वायर को x से डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास फाइव एक्स बच रहा है, तो प्लस है क्योंकि माइनस तो लिखा नहीं उसके साथ फाइव एक्स के साथ, तो हम प्लस में फाइव एक्स भी लिख देंगे। अब इस फाइव एक्स का पहाड़ा इतनी बार पढ़ना है, तो फाइव एक्स से इसमें गुणा कीजिए कितना आएगा five x square, five x से इसमें कीजिए तो माइनस का फिफ्टीन, सॉरी माइनस का फिफ्टीन एक्स, फिर घटाइए तो माइनस और ये प्लस, ये कैंसिल, तो कितना हो गया प्लस पंद्रह इतना, तो सिक्स एक्स हो गया, कितना हो गया सिक्स एक्स प्लस में सेवन, ठीक है। अब फिर x से इसको डिवाइड कीजिए, एक्स से किसको डिवाइड करना है, एक्स से इसको डिवाइड कीजिए। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे, तो सिक्स एक्स बटे में कितना होगा एक्स, तो कितना आ जाएगा सिक्स, ठीक है। अब प्लस में यहाँ पे हम लिख देंगे सिक्स। अब इस सिक्स का पढ़ इतनी बार पढ़िए तो कितना आ जाएगा सिक्स एक्स माइनस में छः तीन अठारह एटीन, तो प्लस और प्लस, सॉरी सॉरी क्या कर रहा हूँ मैं, बार बार गड़बड़ कर रहा हूँ, माइनस प्लस ये कैंसिल, तो ये आ गया पच्चीस। आप जानते हैं पच्चीस शेषफल आना था, पच्चीस आ भी रहा है, ठीक है ना। इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ कि सिक्स एक्स प्लस में सेवनटीन, और क्योंकि जब मैं प्रिंट आउट निकालूंगा ना, वो स्कैन करूँगा तो आएगा नहीं, इसलिए मैं ऊपर लिख रहा हूँ, फिर मैं प्लस लिख रहा हूँ, माइनस यहाँ प्लस, तो यहाँ पे आ गया ट्वेंटी फाइव और यहाँ कुछ नहीं, ठीक है। तो अब हमारे पास ये बहुपद आया जी, ठीक है। अब प्रश्न पढ़ लेते हैं एक बार और कि हमसे पूछा क्या गया था। देखिए, भाग देने पर छह सौ पच्चीस प्राप्त हो तो भाग तो भागफल तथा के का मान ज्ञात कीजिए। तो के का मान हमने पहले निकाल दिया है, भागफल भी हमने निकाल दिया भाई, जो भी आ रहा है, ठीक है, ये है ना। उसके बाद इसने बोला है इस प्रकार प्राप्त भागफल के शून्यकों का योग और गुणनफल भी ज्ञात कीजिए। यानी अब ये जो हमें प्राप्त हुआ है भागफल, अब इसके शून्यकों का योग और गुणनफल निकालना है। तो चलिए निकाल देते हैं। <clears throat> तो यहाँ पे लिखिए, पहले मैं उसको एक बार लिख लेता हूँ जो बहुपद बना है भागफल जो है, ठीक है। यहाँ मैं लिख देता हूँ कि भागफल है ये, ठीक है। भागफल क्या है, तो ज़्यादा कटपिट होगी इसमें, एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स और प्लस में सिक्स, ठीक है, ये भागफल है हमारे पास, इक्वल टू जीरो। अब आपको पता ही है कि शून्यकों का योगफल क्या होता है, शून्यकों का योगफल, और वो क्या होगा, अल्फा प्लस बीटा। तो भी क्या होगा, माइनस बी अपॉन में ए, ये होता है ना माइनस बी अपॉन में ए। तो माइनस का बी यानी कि माइनस लगाइए, और बी क्या हमारे पास फाइव है, फाइव लिख दीजिए, अपॉन में ए, ए क्या है वन, तो वन लिख दीजिए, तो हमारे पास आंसर आ गया माइनस का फाइव। ठीक है, ऐसे शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल, तो आपको पता है शून्यकों का गुणनफल क्या होता है, अल्फा बीटा। तो अल्फा हमारे पास क्या है, यानी कि अल्फा बीटा ये नहीं देखना है, सी अपॉन ए लेना है। तो सी अपॉन ए फॉर्मूला होता है, सी क्या हमारे पास सिक्स और ए क्या है वन, तो कितना आया सिक्स, हो गया, ये निकालना था बस, ठीक है ना। तो ये प्रश्न भी जो है कि हमारा खत्म हो गया। फोर मार्क्स का है, अब देख लीजिए थोड़ा बड़ा है लेकिन कठिन नहीं है। पहले हमने क्या किया, पच्चीस को घटा दिया, फिर जो बहुपद मिला उसको उसको क्या किया, वैल्यू रख दी उसमें।
अब अलग अलग बुकों में ना दुनिया भर के तरीक़ों से किया होगा, तो हम तो अपना तरीका अपनाते हैं जी, ठीक है, जो हमें अच्छा लगता है वही अपनाते हैं क्योंकि सही तरीका है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। आइए प्रश्न पढ़ते हैं अगला। <coughs> अगले प्रश्न में देखिए क्या दिया गया है कि बीटा और एक बटे बीटा बहुपद alpha square plus alpha x square plus sixty one x plus six alpha के शून्यक हो तो बीटा और अल्फा के मान ज्ञात कीजिए। देखा कितने चाल चली इसने, खाली आपको अल्फा बीटा दे के कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैंने आपको बताया था कि आप उसको क्या मान के चलिए, आप उसको एक बहुत ही छोटा सा सिंबल मान के चलिए और बिल्कुल नहीं डरना इन सब चीज़ों से, आप यूँ यूँ निपटा देंगे चुटकी बजा के, ठीक है। तो आठवां क्वेश्चन लिख लेते हैं और बीटा और बीटा बहुपद। अब पहले मैं ना ये लिख लेता हूँ कि अल्फ़ा की स्क्वायर प्लस अल्फ़ा बहुपद लिख लेता हूँ एक्स स्क्वायर और प्लस में सिक्सटी वन एक्स प्लस में सिक्स अल्फ़ा, ठीक है, इक्वल टू क्या होगा जीरो। अब ये कह रहा है कि बीटा और एक बटा बीटा बहुपद इतने के शून्यक हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आप अल्फ़ा बीटा का यूज मत करना शून्यकों का योगफल लिखने में, जैसे मैंने यहाँ पे किया ना ऊपर गुणन शून्यकों का गुणनफल अल्फ़ा बीटा इक्वल, तो अल्फ़ा बीटा नहीं लिखना है यहाँ, बस ये हेडिंग लिखना। तो मैं लिख रहा हूँ शून्यकों का योगफल, तो आपको पता ही है शून्यकों का योगफल क्या होता है, माइनस बी अपॉन में ए, तो माइनस लगा दीजिए और बी क्या है देखिए आप खुद देख लीजिए, बी क्या हमारे पास सिक्सटी वन और अपॉन में ए, ए क्या हमारे पास अल्फ़ा स्क्वायर प्लस अल्फ़ा, ठीक है। ऐसे ही निकाल लीजिए। अब आपको पता है कि शून्यकों का योगफल क्या होता है, हम जो अपने हिसाब से रखते हैं अल्फ़ा बीटा रखते हैं, है ना। तो शून्यकों का योगफल जो होता है अल्फ़ा प्लस बीटा हम अपनी तरफ से लिखते हैं। अब इसने अल्फ़ा बीटा इसी में फंसा के आपको फंसा दिया है, तो आप तो दो सॉल्यूशन मान के चलिए कि दोनों सॉल्यूशन को जोड़ के हम यहाँ पे रखते हैं। तो दोनों सॉल्यूशन क्या है, एक है हमारे पास बीटा और दूसरा क्या है एक बटे में बीटा, यही तो है। तो ये जो है हमारे पास है माइनस का सिक्सटी वन अपॉन में अल्फ़ा स्क्वायर और प्लस अल्फ़ा, ओके, ये हमारे पास। इसको एक समीकरण मान लीजिए, बाद में इसको देखते हैं क्या कर सकते हैं इसके साथ, ठीक है। ठीक वैसे ही बीटा शून्यकों का गुणनफल क्या होगा, बीटा और बटे में एक बटे में बीटा, वो क्या होगा सी अपॉन ए। अब सी क्या है इसमें सिक्स अल्फ़ा है, क्या है सिक्स अल्फ़ा अपॉन में ए क्या है, ए है alpha square plus alpha, okay. तो ये तो कट जाएगा ऐसे देखिए, तो वन इक्वल आपके पास क्या आ गया सिक्स अल्फ़ा अपॉन में अल्फ़ा स्क्वायर प्लस अल्फ़ा। अब इसको इससे गुणा कर दीजिए, ठीक है ना, तो हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी इसे पूरे में गुणा किया तो ऐसे भी लिख सकते हो, अल्फ़ा इसमें कॉमन लेके अल्फ़ा प्लस वन है ना, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो हमने इसे इसमें गुणा कर दिया और इधर क्या आ गया सिक्स अल्फ़ा, तो इस अल्फ़ा से ये अल्फ़ा काट दीजिए। तो अब आप खुद देखिए अल्फ़ा इक्वल क्या आ रहा है, अल्फ़ा प्लस वन इक्वल आ रहा है सिक्स, तो अल्फ़ा इक्वल क्या आ रहा है सिक्स माइनस में वन इक्वल टू कितना आ गया फाइव, कितना आ गया फाइव, ठीक है। तो अल्फ़ा की वैल्यू <clears throat> आपके पास आ गई फाइव। अब जैसे मैंने आपको बोला था कि इसका क्या कर सकते हैं, ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे देखिए, अब आइए ऊपर, हमें इसकी वैल्यू दे रखी है, नहीं शून्यकों का योगफल दे रखा है, है ना, तो शून्यकों का योगफल हम इसमें वैल्यू रख देंगे तो निकल जाएगा। ऐसा समझ में <clears throat> alpha और बीटा की वैल्यू पूछिए ना, तो बीटा की वैल्यू निकालते हैं। चलिए, तो यहाँ पर बीटा प्लस में वन अपॉन बीटा, यहाँ लिख देता हूँ अल्फा का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। अब रखिए माइनस का लिखिए यहाँ पे सिक्सटी वन अपॉन में अल्फा की वैल्यू क्या है फाइव, तो भाई ये हो जाएगा पच्चीस और प्लस में फाइव, ठीक है, यानी कि अल्फा की वैल्यू पाँच रख दिया और इसका स्क्वायर पच्चीस रख दिया। इसी इसमें गुणा कीजिए, जोड़िए, तो बीटा के स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में बीटा इक्वल हो गया माइनस सिक्सटी वन अपॉन में थर्टी, ठीक है। अभी एक एक और इक्वेशन बनेगी, डरना नहीं है, आराम से सॉल्व करना है। इसी इसमें गुणा कीजिए, थर्टी बीटा स्क्वायर प्लस में थर्टी इक्वल, इसी इसमें कीजिए माइनस का सिक्सटी वन बीटा। अब इसको इधर ले आइए, तो हमारे पास है जो नई नई इक्वेशन है थर्टी बीटा स्क्वायर प्लस में सिक्सटी वन बीटा और प्लस में थर्टी इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब ये भी हमारे पास एक इक्वेशन बन गई है। तो अब हम इसको भी सॉल्व करेंगे। अब सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, तो आपके पास दो तरीके हैं, या तो फैक्टर बनाइए, हम्म बड़े चालू चलेंगे, फैक्टर इन्होंने इतना टफ दिया है, तो इसके दोस्तों फैक्टर बनाएंगे। यहाँ जगह कम पड़ रही है, आइए अगले पे देखते हैं। ये देखने में कठिन है लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये कठिन होगा, ठीक है, क्योंकि देखिए मैं आपको बता रहा हूँ साफ, मेरा जो अनुभव रहा है उससे मुझे पता चला है कि देखने में जो सवाल ज़्यादा कठिन एग्जाम की दृष्टि से होते हैं वो इतने एक्चुअली में होते नहीं है सच में, ठीक है ना, क्योंकि दिया संख्या को ऐसे दिया जाता है कि बंदा सोचने लग जाए, व्यक्ति विशेष जो है सोचने लग जाता है, कठिन सोचने लग जाता है, इसलिए नहीं कर पाता है। मैं नहीं सोचता कठिन। इकसठ है तो ज़रूर कुछ ना कुछ तो फैक्टर होगा। अब मेरे मन में जो आ रहा है वो थर्टी वन प्लस थर्टी बनाएंगे तो नहीं बनेगा क्योंकि कॉमन नहीं आएगा। आ, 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 ये बना लेते हैं ट्वेंटी फाइव थर्टी सिक्स, हाँ ये बन सकता है कुछ। कैसे, छः से कट जाएगी संख्या, पाँच से दोनों कट जाएंगी, बन गया लीजिए। तो थर्टी बीटा और प्लस में सॉरी स्क्वायर है, ध्यान रखिएगा स्क्वायर। और मेरे ख्याल से कौन सा लिखना चाहिए, इधर से इधर ये वाला लिख देता हूँ पच्चीस, किधर भी लिखेंगे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मुझे लग रहा है छः प्लस पाँच इधर आना चाहिए प्लस में, यानी कि इसको ना हम तोड़ रहे हैं, कैसे, ऐसे तोड़ रहे हैं ऐसे, ठीक है। यहाँ पे आ गया थर्टी सिक्स बीटा और प्लस में थर्टी बीटा, बीटा कहाँ से आ गया इसमें, <laughs> बीटा नहीं है, ठीक है, बीटा नहीं है, सॉरी ये संख्या है <laughs> वही मैं सोचूं, ठीक है, संख्या है, सॉरी आज बहुत गलत हो रहा है यार, ऐसी ऐसे कैसे हो रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ थर्टी है, ठीक है, बीटा मैंने अपनी मर्जी से लिख लिया गलती से। <clears throat> तो इन दोनों को आप एक ब्रैकेट में रखिए, इन दोनों को एक ब्रैकेट में रखिए, है ना। तो जब आप इन दोनों को एक ब्रैकेट में रखेंगे, ओके, ऐसे लिख दीजिए, और प्लस में इन दोनों को भी एक ब्रैकेट में लिख दीजिए, ये लो जी। इसमें क्या कॉमन आ रहा है, फाइव आ रहा है, फाइव और बीटा भी आ रहा है, तो ये हो गया सिक्स बीटा प्लस में कितना आ जाएगा फाइव प्लस में यहाँ पे क्या कॉमन आ रहा है सिक्स, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा छः छः छत्तीस, सिक्स बीटा प्लस में फाइव टाइम्स जाएगा, है ना, इक्वल टू जीरो। दोनों में अगर एक जैसा आ गया तो आपका सॉल्व हो गया। अब इसको एक बार लिखिए और इसको जो बाहर है उसको एक बार लिखिए, ठीक है, इक्वल टू जीरो। अब दो वैल्यू आपकी निकलेगी, एक बार प्लस में सिक्स को इक्वल के जीरो और एक बार सिक्स बीटा प्लस में फाइव इक्वल के जीरो। तो भाई बीटा इक्वल आ गया माइनस का फाइव अपॉन में सिक्स, और यहाँ पे बीटा इक्वल क्या आ गया माइनस का सिक्स अपॉन फाइव। तो भाई तेल निकल गया इसे तो बनाते बनाते <laughs> काफ़ी जो है कि <clears throat> कठिन था ये, कठिन कठिन नहीं था, देखिए इसमें क्या था, लंबा चला गया है, ठीक है ना, और जब लंबा चला जाता है तो प्रॉब्लम हो जाती है, फिर गलत होने के चांसेस ज़्यादा आते हैं। लेकिन चलिए यहाँ पे हो गया सॉल्व भाई, हमें बताना था अल्फा और बीटा की वैल्यू। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताया करो, और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिया हुआ है तो उसमें मैंने लिंक डाल दिए, इसकी पीडीएफ के भी लिंक डाल दिए, ठीक है, देख लीजिएगा। और <clears throat> ऐसे करके हम एक एक करके सब सॉल्व कर डालेंगे, ठीक है, टेंशन नहीं लेनी है, लगे रहना है। मिलते हैं फिर एक नए सब्जेक्ट नए चैप्टर के साथ नई वीडियो में। Thank you, bye bye.